इगल 70 साल तक जी सकता है लेकिन सिर्फ 40 साल की उम्र में ही इसके पंख और पंजे कमजोर हो जाते हैं इसके नाखून बहुत लंबे हो जाते हैं और पंख इतने भारी हो जाते हैं कि वह उड़कर शिकार नहीं कर पाता ऐसी सिचुएशन में इगल भूखा मर जाता है लेकिन इगल हार नहीं मानता वह अपनी चोँच को पत्थर से टकर टकर कर तोड़ देते हैं और खून बहने के बावजूद अपने नाखूनों को पत्थर से रगड़ कर छोटा कर देता है उसे भी बहुत खून बहता है लेकिन वह हिम्मत नहीं हारता लगभग 6 महीने बाद नया चोँच और नए नाखून आ जाते हैं वह अपने नाखून से उन पंखों को काट देता है जो उड़ने लायक नहीं रहे इसमें भी बहुत दर्ध होता है लेकिन 7 महीने बाद नए पंखों और नाखूनों के साथ वह फिर से शिकार करना शुरू कर देता है इस प्रकार मृत्यों की सिचुएशन में भी वह हार नहीं मानते और 70 साल तक जीवित रहते हैं